हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सिक्स क्लास एट का चैप्टर नंबर सिक्स, उसकी exercise six point two. First question जिसका find the square of the following numbers, यानी कि जो हमें यहाँ पे स्क्वायर्स दे रखे हैं, जो हमें यहाँ पे नंबर्स दे रखे हैं, हमें इनके स्क्वायर्स निकालने हैं। ठीक है, फाइंड the square. Square निकालने के लिए हमें बोला गया है जितने भी हमें यहाँ पे नंबर्स दे रखे हैं। तो फर्स्ट नंबर हमें दे रखा है थर्टी टू। थर्टी टू का स्क्वायर हम किस तरीके से निकालेंगे? अगर हम वैसे देखें तो thirty two into thirty two करते हैं, लेकिन हम यहाँ पे जो इसका स्क्वायर निकालेंगे, क्योंकि जैसे एटी सिक्स है, अब एटी सिक्स काफ़ी बड़ा नंबर है, तो उसमें क्या है कि हमारी जो है हम इसको दूसरे वे से करेंगे, एक आइडेंटिटी लगा के जो है हम इसको करेंगे, ताकि हमारे पास जितना भी इससे बड़े भी नंबर हों तो, तो हम उसको ईजीली सॉल्व कर सकें। तो देखो हम इसको किस तरीके से करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले जो है हमारा जो हमें नंबर दे रखा है वो हमें दे रखा है थर्टी टू। ठीक है, तो थर्टी टू का निकालने के लिए पहले हमें थर्टी टू का स्क्वायर निकालना है। तो इसके लिए हमें इसको क्या करेंगे, थर्टी प्लस टू का होल स्क्वायर, यहाँ पे हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। आप थर्टी टू का स्क्वायर बोलो या थर्टी प्लस टू का होल स्क्वायर बोलो, दोनों जो है वो सेम ही है। अब यहाँ पे हमारी जो आइडेंटिटी लगेगी वो लगेगी ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B. ठीक है, अब यहाँ पे हमारा ए क्या है, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। तो ए क्या है हमारा थर्टी प्लस बी क्या है हमारा टू, इसका whole square is is equal to अब थर्टी का square plus two square plus two की जगह टू, उसके बाद ए बी है ना, तो यहाँ पे टू इंटू थर्टी इंटू अब बी क्या हमारा टू है। ठीक है, अब हम जो है इसको सॉल्व करेंगे। अब थर्टी प्लस टू का होल स्क्वायर लिखेंगे यहाँ पे, पहले हम थर्टी प्लस टू का होल स्क्वायर आएगा। अब थर्टी को टू टाइम अगर मल्टीप्लाई करते हैं, थर्टी इंटू थर्टी कितना हो जाता है नाइन हंड्रेड, और two into two four plus, अब थर्टी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा थ्री टू जा सिक्स, यानी कि सिक्सटी, और सिक्सटी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी आएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखो थर्टी प्लस टू का होल स्क्वायर, अब हम सबको प्लस कर देंगे तो क्या आ जाएगा वन हंड्रेड टू फोर, यानी कि थर्टी प्लस टू का होल स्क्वायर बोलो या थर्टी टू का स्क्वायर बोलो, थर्टी टू का स्क्वायर हमारा क्या आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। इसी तरीके से हमारे जो और भी नंबर्स हैं उनको भी हम इसी तरीके से करेंगे। एक बार आप इसको देख लीजिए, हमने इसको पहले थर्टी टू लिखा है, उसके बाद हमने थर्टी टू का स्क्वायर, उसके बाद हम थर्टी प्लस टू का होल स्क्वायर लिखेंगे। ठीक है, क्योंकि ये एक ही बात है, सेम है। उसके बाद हमने आइडेंटिटी लगाई ए प्लस बी का square whole square A square plus B square plus two A B. तो जहाँ जहाँ पे ए है वहाँ पे थर्टी और जहाँ जहाँ पे बी है वहाँ पे हम वहाँ पे टू लिखते जाएंगे और यहाँ पे स्क्वायर है तो उसको उसी हिसाब से हम सॉल्व करेंगे। थर्टी का स्क्वायर तो नाइन हंड्रेड, टू का स्क्वायर तो फोर। अभी इसको हमने सॉल्व किया तो वन ट्वेंटी, इन सबको प्लस कर दिया तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट जो हमें नंबर दे रखा है अब उसको हम कर लेते हैं। नेक्स्ट हमें नंबर क्या दे रखा है, नेक्स्ट नंबर हमें दे रखा है थर्टी फाइव। सेम उसी तरीके से करेंगे, इसको हम लिखें थर्टी फाइव का स्क्वायर या फिर हम इसको लिखेंगे थर्टी प्लस फाइव का होल स्क्वायर। वही आइडेंटिटी लगाएंगे हम, ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B. अब ए क्या है हमारा यहाँ पर थर्टी, बी क्या है फाइव, ठीक है। अब थर्टी का स्क्वायर प्लस बी क्या हमारा five square plus two multiply thirty into B क्या हमारा फाइव, थर्टी प्लस फाइव का होल स्क्वायर, थर्टी को थर्टी से करेंगे nine hundred plus five into five करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। आप थ्री को टू से करेंगे कितना आएगा, थ्री टू जा सिक्स, सिक्सटी, सिक्सटी को फाइव से करेंगे सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री हंड्रेड हो जाएगा। आप क्या करेंगे इसको हम प्लस कर लेंगे, थर्टी प्लस फाइव उसका होल स्क्वायर नाइन हंड्रेड और थ्री हंड्रेड को प्लस करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड में ट्वेंटी फाइव तो ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जो है इसका हमारा स्क्वायर आ जाएगा। थर्ड है, थर्ड नंबर है हमारा एट्टी सिक्स। अब एट्टी सिक्स स्क्वायर इसको लिखेंगे एट्टी प्लस सिक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे एट्टी प्लस सिक्स का होल, वही आइडेंटिटी लगाएंगे पहले हम, ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B. A plus B का whole square is equal to A कितना है एट्टी का स्क्वायर, बी कितना है six square plus two into eighty, B कितना है सिक्स, ठीक है। अब ए प्लस बी का whole square is equal to eighty को एट्टी से मल्टीप्लाई करेंगे, एट एट जा सिक्सटी फोर, टू जीरो, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स प्लस एट्टी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, एट टू जा सिक्सटी, वन सिक्सटी, वन सिक्सटी को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन हंड्रेड सिक्सटी। इन तीनों को हम प्लस कर देंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इन तीनों को प्लस करेंगे seven hundred three, seven thousand three hundred ninety six जो है इसका एट्टी सिक्स का स्क्वायर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट नंबर है हमारा नाइन्टी थ्री। सेम उसी तरी-, उसी तरीके से करेंगे हम, ninety three square, ninety plus three का होल स्क्वायर, आइडेंटिटी लगाएंगे, ए प्लस बी का square, A square plus B square plus two A B, ए प्लस बी का स्क्वायर नाइन्टी का square plus three square plus two into ninety into three. A square B ninety को टू टाइम मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन नाइन जा एटी वन, तो एटी वन हंड्रेड आ जाएगा। थ्री थ्री जा नाइन प्लस नाइन को टू से करेंगे तो कितना आएगा एटीन, यानी कि वन एटी, वन एटी को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, एट थ्री जा सॉरी एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर, यानी कि four hundred, five hundred forty आ गया। इन तीनों को प्लस कर देंगे तो eight thousand six hundred forty nine जो है वो नाइन्टी थ्री का स्क्वायर आ जाएगा। नेक्स्ट है सेवेंटी वन, सेम उसी तरीके से seventy one square, seventy one का स्क्वायर यानी कि सेवेंटी प्लस वन का whole square, A square sorry A plus B का whole square is equal to A square plus B square plus two A B. आपको सब में यही आइडेंटिटी जो है हमारी लगेगी, ठीक है। ए प्लस बी का square seventy square plus one square plus two into seventy plus into one, ठीक है। अब सेवेंटी को सेवेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे, ए प्लस बी का स्क्वायर सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन इंटू वन का क्या करेंगे वन आएगा, प्लस टू सेवन जा सेवन टू जा फोर्टीन, वन फोर्टी को वन से करेंगे तो वन फोर्टी आएगा। इन सबको प्लस कर लेंगे। यहाँ पे जो है आप यहाँ पे जो ए स्क्वायर बी स्क्वायर, यहाँ पे आप नंबर लिखना है क्या है, सेवेंटी प्लस वन का स्क्वायर, सेवेंटी प्लस वन का स्क्वायर। अब हमने इन सबको प्लस कर लेंगे, इन सबको प्लस करेंगे तो फाइव ज़ीरो फोर वन जो है वो सेवेंटी प्लस वन का जो है वो स्क्वायर होगा, यानी कि सेवेंटी वन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमें, नेक्स्ट इसमें क्या दे रखा है हमारा, नेक्स्ट नंबर क्या है, नेक्स्ट नंबर है फोर्टी सिक्स। अब हम करेंगे फोर्टी सिक्स का, यानी कि फोर्टी सिक्स का स्क्वायर फोर्टी प्लस सिक्स का whole square, A plus B का whole square is equal to A square plus B square plus two A B. अब ए क्या हमारा फोर्टी प्लस सिक्स का स्क्वायर, फोर्टी का स्क्वायर प्लस सिक्स का square plus two into forty into six, forty plus six का स्क्वायर, फोर फोर जा सिक्सटीन यानी कि सिक्सटीन हंड्रेड, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स प्लस फोर टू जा एट, एटी, एटी, एटी सिक्स जा फोर एटी। इन सबको प्लस कर लेंगे तो फोर्टी प्लस सिक्स का जो हमारा स्क्वायर है यानी कि फोर्टी सिक्स का जो स्क्वायर है वो है टू वन वन सिक्स, ठीक है। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन।
अब जो है इसका हम सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला गया है, write the Pythagorean triplet whose number member is. अब जैसे कि हमने इंट्रोडक्शन वीडियो में समझा था कि जो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है उसके थ्री मेंबर, तीन मेंबर्स होते हैं, जिसके अंदर हमें वन मेंबर दे रखा है और हमें जो है इसके दो मेंबर्स जो है हमें इसके अंदर और भी जो है फाइंड करने हैं। जैसे कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट में आपको बताया था मैंने कि two M comma M square minus one comma M square plus one, ये इसके अंदर तीन मेंबर्स होते हैं, ठीक है। जो हमें इसके अंदर फर्स्ट दे रखा है वो दे रखा है सिक्स, तो सिक्स हमारा हम इसको फर्स्ट मेंबर मान लेते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे लेट, यानी कि हमें एक मेंबर दे रखा है, टू मेंबर्स फाइंड करने हैं, तो हम इसको टू एम जो है इसको हम फर्स्ट मेंबर मान लेते हैं, two M is equal to six. अब इसके अंदर हमें एम की वैल्यू पता कर निकालनी है, तो two M is equal to six जो है हमारे इधर आके डिवाइड हो जाएगा सिक्स अपॉन में टू, तो ये आ जाएगा हमारा थ्री, यानी कि एम की वैल्यू क्या निकल गई हमारी थ्री। अब हमारी एम की वैल्यू थ्री आ गई। अब हमें जो सेकंड है देखो एम स्क्वायर माइनस वन, अब हमारी एम की वैल्यू क्या निकल गई three, three square minus one, three three ज़ा नाइन माइनस वन कितना आ गया एट आ गया। तो फर्स्ट हमारा नंबर हो गया सिक्स, सेकंड नंबर हो गया एट। अब हमें थर्ड निकालना है, थर्ड मेंबर निकालना है, तो क्या है हमारा एम स्क्वायर प्लस वन, तो एम कितना निकला थ्री स्क्वायर प्लस वन, तो क्या आ जाएगा नाइन, थ्री थ्री जा nine plus one is equal to ten. तो थ्री मेंबर्स हमारे कौन से हो गए इसके अंदर सिक्स, एट और टेन। ये हमारे थ्री जो हैं मेंबर्स इस तरीके से पाइथागोरियन ट्रिपलेट के ऐसे हम थ्री मेंबर्स निकालते हैं, ठीक है। वन हमें गिवन है। अब आप देखो हमें सेकंड में हमें दे रखा फोर्टीन, तो सेम इसी तरीके से हम जो है आगे का जो है सेम ऐसे ही करेंगे। अब हमें फोर्टीन नंबर दे रखा है, ठीक है, तो वही two M square, two M comma M square plus one comma M, sorry पहले माइनस आएगा, माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस वन। तो पहला फर्स्ट मेंबर हम किसको मान लेते हैं फोर्टीन को। Let two M is equal to fourteen, M की वैल्यू निकालेंगे फोर्टीन अपॉन में टू, कितना आ जाएगा सेवन, यानी कि एम की वैल्यू कितनी आ गई सेवन। उसके बाद एम स्क्वायर माइनस वन, यानी कि एम की वैल्यू क्या आ गई थी सेवन, तो सेवन स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा forty nine minus one is equal to forty eight. ऐसे ही एम स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे सेवन स्क्वायर प्लस वन, तो फोर्टी नाइन प्लस वन कितना हो जाएगा फिफ्टी, यानी कि थ्री नंबर्स कौन से आ गए सेवन, हमें पहले से ही इसमें हमें जो है फोर्टीन दे रखा है, तो इसका जो हमें पहला नंबर तो दे रखा था फोर्टीन, तो फर्स्ट नंबर हो गया फोर्टीन, सेकंड नंबर हमने निकाला फोर्टी एट और थर्ड हमने नंबर इसमें निकाला फिफ्टी।
ठीक है? तो इसी तरीके से वन नंबर हमें गिवन, जैसे फ़र्स्ट वाले में भी हमें फ़र्स्ट नंबर गिवन था, दो हमने नंबर्स और निकाल लिए। ऐसे सेकंड वाले में फोर्टीन गिवन था, दो नंबर्स हमने जो है इसके अंदर वो और हमने निकाल लिए, फोर्टी एट और फिफ्टी। ऐसे ही थर्ड वाले में भी हम करेंगे। थर्ड हमें दे रखा है सिक्सटीन। अब सिक्सटीन हमें दे रखा है तो हम यहाँ पे जो है अब इसकी जगह पे हम लिख लेते हैं सिक्सटीन, ठीक है। सेम उसी तरीके से हमने इसको करना है। तो यहाँ पर आ जाएगा, हम फर्स्ट नंबर मान लेते हैं सिक्सटीन, तो सिक्सटीन अपॉन में टू कर लेंगे तो आ जाएगा एट, यानी कि ए एम हमारा एट आ गया। यहाँ पे एट एम स्क्वायर है तो एट स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा, एट स्क्वायर एट एट जा सिक्सटी फोर माइनस वन कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री। ऐसे यहाँ पे एट स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा तो सिक्सटी फोर प्लस वन हो जाएगा तो कितना आ जाएगा सिक्सटी फाइव। यानी कि फर्स्ट नंबर तो हमें सिक्सटीन दे रखा था, उसके बाद जो हमने दो फाइंड किए सिक्सटी थ्री और सिक्सटी फाइव हमने जो है इसमें फाइंड किया। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमें दे रखा है एटीन। सेम इसी तरीके से हम एटीन वाला भी जो है इसको करेंगे। फर्स्ट नंबर हमें एटीन दे रखा है तो एम की जगह पे हम एटीन लिख लेंगे, जैसे हमने पहले के सारे किए हैं। उसके बाद जो है हम इसको आगे करते हैं। अब फर्स्ट हमें let two M eighteen, eighteen मान लो इसको, एटीन हमें दे रखा है तो हम फर्स्ट नंबर एटीन मान लेते हैं। एटीन अपॉन में टू कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा एट नाइन जा टू नाइन जा एटीन, तो एम हमारा आ गया नाइन। तो यहाँ पे एम स्क्वायर की जगह nine square minus one, nine nine जा eighty one minus one is equal to eighty. ऐसे ही यहाँ पे nine square plus one is equal to eighty one plus one, तो कितना आ जाएगा एटी टू। यानी कि हमारे पास फर्स्ट नंबर एटीन था, उसके बाद हमने एटी और एटी टू जो है वो फाइंड किया। तो इस तरीके से हम जो है पाइथागोरियन के ट्रिपलेट जो है वो फाइंड करते हैं जो मिसिंग होते हैं। तो यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज 6.2 भी कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सभी वीडियोस चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Thank you.